नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahadev Yogi पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे आयुर्वेदिक औषधि हामदर्द साफी के बारे में। जानेंगे क्या है इसके फायदे, क्या है नुकसान, इसका इस्तेमाल किसे करना चाहिए, कब करना चाहिए, कितनी मात्रा में करना चाहिए, इन सब के बारे में डिटेल्स में जानकारी लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो औषधि बनाई गई है साफी, इसका फॉर्मूला यूनानी चिकित्सा पद्धति से लिया हुआ है। इसके नाम में ही है साफी। तो अगर हम इसके फायदे की बात करेंगे तो हमारे खून को साफ करने के लिए सबसे बेस्ट औषधि मानी जाती है। ये सबसे बेस्ट ब्लड प्यूरीफायर है। ये ये जो औषधि है लगभग 28 प्रकार के जड़ी बूटियों से बनी हुई है, जिसमें मुख्य मुख्य कुछ जड़ी बूटियां जो यूज हुई है उसमें है सना, और ये आपके स्किन के प्रॉब्लम में बहुत ही लाभदायक होता है। इसके अलावा रेवंत चीनी है जो आपके लीवर फंक्शन को अच्छा रखता है, और इसके अलावा इसमें नीम है। नीम एक अच्छा ब्लड प्यूरीफायर माना गया है। स्किन की प्रॉब्लम में, में भी नीम बहुत ही उपयोगी माना जाता है। इसके अलावा इसमें चिरायता है। चिरायता भी आपके खून को साफ करने में, शरीर के टॉक्सिन को दूर करने में बहुत ही उपयोगी औषधि है। इसी के साथ साथ इसमें तुलसी भी यूज की गई है। तुलसी जो है हमारे ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करने वाली औषधि है। इसके अलावा स्किन में भी फायदा पहुंचाती है। तो ये तो मुख्य पांच औषधियाँ है ही, इसके अलावा और तेईस प्रकार की जड़ी बूटियों को मिलाकर ये औषधियों को बनाया गया है। ये आपके पाचन तंत्र पे काम करेगी। अगर आपको पाचन तंत्र से संबंधित समस्या है, इंडाइजेशन की समस्या है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, उसमें भी ये लाभ करेगी। अगर आपके शरीर के अंदर ज़्यादा गर्मी बढ़ी हुई है तो इसमें जो भी औषधियाँ मिलाई गई है लगभग ठंडी तासीर वाली ही औषधियाँ हैं, जो आपके शरीर के टेम्परेचर को मेंटेन करके रखेगी, शरीर में ज़्यादा बढ़ी हुई गर्मी को कम करेगी। ब्लड साफ ना होने की वजह से पिंपल्स, रिंकल्स, इस प्रकार की जो समस्या होती है, तो जिनको भी पिंपल्स आते हैं ना, उनके लिए ये औषधि बहुत ही उपयोगी मानी जाती है। पिंपल्स की समस्या में इसको ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको। ये आपके खून को साफ करेगी, ये आपके स्किन प्रॉब्लम के लिए बहुत ही उपयोगी है। स्किन से रिलेटेड अगर आपको कोई भी समस्या है तो ये जो औषधि है वो बहुत लाभदायक होगी। इसके अलग-अलग साइज में आ जाती है। अब जो मेरे पास है ये 100 एम एल की शीशी है। 100 एम एल की शीशी लगभग मिल जाती है सिक्सटी एट रुपीज़ में, अड़सठ रुपये में।
और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट से लेकर आप तीन साल तक इसका यूज कर सकते हैं। इसको लेना किस प्रकार से है? दिन में आपको इसको एक बार लेना है, 10 एम एल की मात्रा में आपको पूरा एक गिलास पानी लेना है। और याद रखिए, जो पानी लेंगे वो फ्रिज का ठंडा पानी आपको बिल्कुल नहीं लेना है, एकदम फ्रेश पानी लेना है एक गिलास, या हल्का गुनगुना पानी ले लीजिए और उसमें 10 एम एल यानी कि दो चम्मच दवाई को मिला के आपको दिन में एक बार पीना है। इस तरह से आपको एक महीने तक जब आप इसको लेंगे तो साफ-साफ इसके रिजल्ट दिखना शुरू हो जाते हैं। चेहरे के ऊपर ग्लो आ जाएगा, जो, अ, पिंपल्स निकल रहे होंगे वो बंद हो जाएंगे, स्किन चमकीली बन जाएगी, स्किन से संबंधित जो समस्या है वो ठीक हो चुकी होगी, डाइजेशन से संबंधित जो समस्या है वो ठीक हो चुकी होगी। तो आपको इसको एक महीने तक जैसे आप लेते हैं तो इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, इसके अगर साइड इफेक्ट की हम बात कर देंगे तो इसको ज़्यादा मात्रा में लेते हैं, तो अति सर्वत्र वर्ज्यते, ज़्यादा मात्रा में कभी भी इसका सेवन नहीं करना है। 10 एम एल की मात्रा पर्याप्त होती है और लगातार इसका इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे मान लीजिए आपने एक महीना लिया तो फिर ब्रेक दे दीजिए। अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो डेढ़ महीना, दो महीने तक ले लिया, उसके बाद आपको बीच में ब्रेक देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपने लेना स्टार्ट किया और सालों साल इसको पीते ही जा रहे, गलत है, उस प्रकार से नहीं करना। आप इसको लेंगे, उसके बाद जब आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी तो धीरे-धीरे इसकी मात्रा कम करके इसको बंद कर दीजिए। अगर आपको दोबारा लेना है तो बीच में गैप होना आवश्यक है, क्योंकि इसकी आदत भी लगना सही नहीं है और कंटिन्यू लेते रहना भी, क्योंकि आयुर्वेद में साफ-साफ लिखा गया है कि जो रोज़ लिया जाता है उसको आहार कहते हैं, और जो विशेष स्थिति में यानी कि बीमारी की अवस्था में कुछ समय के लिए सीमित मात्रा में जो ली जाती है उसको दवाई कहते हैं। तो ये दवाई है, ये आहार नहीं है, ये भोजन नहीं है, इसलिए आपको कंटिन्यू भी इसको नहीं लेना है। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी हामदर्द साफी के बारे में। जाने हमने इसके क्या है फ़ायदे, इसको लेने का तरीका क्या है, इसके बारे में जानकारी ली। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।